हेलो फ्रेंड, मैं Brijesh Kumar official YouTube channel Govt Jobs for you में आज का वीडियो टीचिंग और लाइब्रेरी साइंस यानी लाइब्रेरियन PGT teacher librarian से संबंधित हैं। इस वीडियो में विभिन्न पद के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करें कि यहाँ पे दिया है पोस्ट का नेम और यहाँ पे दिया है क्वालिफिकेशन पोस्ट वाइज, जिसमें कनाडा में PGT teacher में एक पद है और MA संबंधित फील्ड में मांगा हुआ है और नेट सेट प्रेफर है। कॉमर्स और मैनेजमेंट में एक पद है, PGT degree मांगा हुआ है। क्वालिफिकेशन में MCom या MBA या MCom finance and account या MBS graduate के साथ में नेट स्लेट या सेट में से कोई एक है तो प्रेफर किया जाएगा, नहीं ज़्यादा महत्व दिया जाएगा। इसके अलावा IT में भी एक पद है और क्वालिफिकेशन है MCA या MSc computer science. यदि आपके पास नेट क्वालिफाई है तो ज़्यादा महत्व दिया जाएगा। फिजिक्स में एक पद है और क्वालिफिकेशन में कम से कम MSc physics second division और साथ में BEd physics से मांगा हुआ है। बायोलॉजी में भी एक पद है और क्वालिफिकेशन में MSc botany या जूलॉजी या लाइफ साइंस या बायो साइंस या applied science, applied bio botany या अप्लाइड जूलॉजी में से कोई भी एक है और साथ में बीएड है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। स्टैटिक्स के लिए एक पद है और क्वालिफिकेशन है MSc statistics मांगा हुआ है या MA statistics में है और बीएड है तो अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर साइंस में PGT teacher में एक पद है और MSc computer science sorry ME computer science या इंफॉर्मेशन साइंस या MTech computer science या इंजीनियरिंग फील्ड में है या MCA या MSc है तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इंग्लिश में एक पद है और क्वालिफिकेशन है 12वीं स्टैंडर्ड में परसेंटेज मांगा है 50% इंग्लिश में और bachelor in elementary education होना चाहिए। इसके अलावा और भी क्वालिफिकेशन है जो आप देख सकते हैं। इसी तरह से हिंदी में भी एक पद है और इसमें भी सेम क्वालिफिकेशन रखा गया है, DLED मांगा गया है आफ्टर 12वीं के बाद। और संस्कृत में भी एक पद है PGT teacher में, इसमें 12वीं स्टैंडर्ड के साथ में BEd मांगा हुआ है इन BELED और BA BEd है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। डांस में भी एक पद है और 12वीं स्टैंडर्ड 50% अंक के साथ में डिप्लोमा इन डांस है तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए एक पद है और इसमें भी डिग्री एनी डिसिप्लिन और डिग्री फिजिकल एजुकेशन BPEd है या डिप्लोमा है DPEd है तो अप्लाई कर सकते हैं। संस्कृत में एक और पद है TGT teacher में, जिसमें BA के साथ में संस्कृत 1 ईयर का मेजर सब्जेक्ट BEd मांगा हुआ है। TGT teacher में कंप्यूटर साइंस में भी एक पद है और जिसमें क्वालिफिकेशन मैं ऊपर आपको बता ही दिया था। म्यूजिक में एक पद है 12वीं स्टैंडर्ड के साथ में 50% 12वीं स्टैंडर्ड में और डिग्री या डिप्लोमा म्यूजिक में होना चाहिए। लाइब्रेरी साइंस में एक पद है TGT teacher library, जिसको लाइब्रेरियन हम कहते हैं। क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएट के साथ में diploma in library information science या bachelor of library information science आपके पास हैं तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। कनाडा में TGT teacher में एक और पद है जिसमें BA के साथ में कन्नडा मांगा हुआ है और कनाडा में प्राइमरी क्लास में भी आवेदन आमंत्रित है, जिसमें 12वीं स्टैंडर्ड में 50% अंक के साथ में संबंधित फील्ड में जो है BPEd यानी होना चाहिए। BPEd जिसको हम BEd होना चाहिए या BA BEd होना चाहिए। इंग्लिश में एक पद है प्राइमरी टीचर में, जिसमें 12वीं स्टैंडर्ड के साथ में DEd होना चाहिए और प्राइमरी टीचर में इंग्लिश के लिए भी है, जिसमें सेम क्वालिफिकेशन इंग्लिश विषय में मांगा हुआ है। इस तरह से प्राइमरी टीचर में हिंदी के लिए भी 2 पद हैं और क्वालिफिकेशन में BA Hindi subject से होना चाहिए, साथ में BEd Hindi subject से हैं या MA Hindi subject से हैं और BEd हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। संस्कृत में भी एक पद है जिसमें BA Sanskrit में और BEd मांगा हुआ है और मैथमेटिक्स में एक पद है PRT teacher के लिए, जिसमें क्वालिफिकेशन सेम है संबंधित फील्ड में। और मैथमेटिक्स में एक और पद है दूसरे स्कूल में जिसमें सेम क्वालिफिकेशन मांगा हुआ है। और सोशल स्टडी में भी एक पद है TGT teacher में, जिसमें BA और कम से कम 2 ईयर का optional subject history, economics, political science या ज्योग्राफी, सोशियोलॉजी प्लस BA होना चाहिए। EVS यानी इन्वायरमेंटल स्टडी में 3 पद हैं प्राइमरी टीचर में, 12वीं स्टैंडर्ड में 50% अंक के साथ में फिजिक्स, केमिस्ट्री सब्जेक्ट और diploma in elementary education, ELED physics, chemistry, mathematics में होना चाहिए। डांस में भी एक पद है और 12वीं स्टैंडर्ड के 50% के साथ में, इन 12वीं स्टैंडर्ड में 50% के साथ में डिग्री या डिप्लोमा डांस में होना चाहिए। इस तरह से स्पेशल एजुकेटर के लिए भी एक पद है जिसमें PUC पास और 2 ईयर D.Ed special education में होना चाहिए। और भी डिटेल जानकारी इसमें दी गई है। तो इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित है। पोस्ट वाइज एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया है, एज लिमिट जो है 18 से लेकर 45 साल है, जो 1 जुलाई 2024 तक ही काउंट करना है।
रिटन टेस्ट के लिए जो है 70 वेटेज आता है, 70 और इंटरव्यू के लिए 30, तो आपका सिलेक्शन होगा। एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट आउट करके और फिल करके और प्रिंट उसको फिल करके और सभी सपोर्टिव डॉक्यूमेंट लगाकर आपको सेंड करना है। और एप्लीकेशन फॉर्म में आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लगाना है, जैसा हाई स्कूल और सेकेंडरी मार्कशीट जो भी है, ऑल सेमेस्टर के जो डॉक्यूमेंट हैं, उसके बाद डिग्री डिप्लोमा जो है, सर्विस सर्टिफिकेट है तो वो भी लगाएंगे, अदर एनी एक्सपीरियंस क्वालिफिकेशन है तो वो भी लगाएंगे। और स्पीड पोस्ट के द्वारा या बाई कुरियर के द्वारा या रजिस्टर पोस्ट के द्वारा आप एप्लीकेशन फॉर्म 9 सितंबर 2024 तक यहाँ पे जो एड्रेस दी गई है इस एड्रेस पे पहुँचना चाहिए। जिस पद के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस पद का नाम ज़रूर लिखें, जिससे कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म को अच्छे से शॉर्ट लिस्ट किया जा सके। अब जो वैकेंसी है सरकारी नौकरी के लिए नहीं है, कंट्रेक्चुअल बेसिस पे सेशन 24-25 के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। तो पीआरटी टीचर के लिए 18,700 रुपये पर मंथ सैलरी है, पीजीटी के लिए 21,350 हैं, टीजीटी के लिए 23,100 रुपये सैलरी हैं और पीजीटी पीयूसी में 24,200 हैं। पीजीटी एक जीपीटी है जिसमें 21,350 हैं और पीजीटी में डिग्री में जो है 25,100 है। स्पेशल एजुकेशन के लिए 21,250 रुपये हैं और 12% पीएफ आपका रहेगा। तो इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित है। अब हम बात करें कि यह वैकेंसी कहाँ पे आया है, यह जानना आपके लिए ज़रूरी है। तो बेल एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बेंगलोर में आवेदन आमंत्रित है, लेकिन यूट्यूब चैनल है और इस पर हर जगह के हर प्लेस के कैंडिडेट रहते हैं, इसलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। यदि आप यहाँ पे अप्लाई